नमस्कार दोस्तों, Mithilanchal Express चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, Darbhanga अतिरिक्त टर्मिनल के लिए प्रयास तेज। Bihar news desk Darbhanga airport auditorium में आईजी सुरक्षा एमआर नायक की अध्यक्षता में बैठक हुई, जिसमें Darbhanga Airport की सुरक्षा व्यवस्था पर चर्चा भी की गई और बैठक में हवाई अड्डा दृश्यता, रनवे फेसिंग, दमकल कर्मियों और सुरक्षा बलों के नियमित प्रशिक्षण, पार्किंग व्यवस्था एवं सुरक्षा संबंधी अन्य मुद्दों पर बैठक में चर्चा की गई। बैठक में भी बताया गया कि एयरपोर्ट के पास सड़क के सामने की सीमा पर 500 मीटर तक वेव कटर का काम चल रहा है और 300 मीटर तक का काम हो चुका है। शेष 200 मीटर वेव कटर का काम 10 दिनों के भीतर पूरा कर लिया जाएगा और इस पर आईजी सुरक्षा ने संतोष जताया। हवाई रनवे के दोनों ओर बार लगाने का काम भवन संभाग Darbhanga द्वारा करने का आदेश दिया गया है। भवन प्रमंडल ने बताया कि 28 जनवरी से काम शुरू हो जाएगा और 15 दिनों में एक तरफा बार लगाने का काम पूरा कर लिया जाएगा। फेसिंग का काम पूरा होने के बाद एयरपोर्ट क्षेत्र के आसपास के जंगली सुअर और नीलगाय को शिफ्ट करने का काम भी शुरू किया जाएगा। बैठक में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जीएम और डीजीएम ने कहा है कि Darbhanga Airport से रोजाना तकरीबन 2400 से 3000 यात्री आवाजाही करते हैं और टर्मिनल की आवश्यकता है। बताया गया है कि अतिरिक्त टर्मिनल के लिए वायुसेना की ओर से जमीन उपलब्ध कराने को लेकर बातचीत चल ही रही है। आज सुरक्षा ने निर्देश दिया है कि बीएमपी तेरह ने पुलिस उपाधीक्षक के नेतृत्व में अग्निशमन में लगे कर्मियों और सुरक्षा में लगे कर्मियों को हर पंद्रह दिन में नियमित रूप से प्रशिक्षित किया जाए। साथ ही पूरे एयरपोर्ट क्षेत्र और उसके आसपास के क्षेत्र में ड्रोन not flight zone घोषित करने के निर्देश दिए हैं। ये भी बताए गए हैं कि Darbhanga हवाई अड्डे के लिए पार्किंग की समस्या के समाधान के भी प्रयास किए जा रहे हैं और फिलहाल वन विभाग की जमीन को जिला प्रशासन ने चिन्हित कर लिया है। जांच के बाद चिन्हित जमीन पर काम शुरू किया जा सकेगा और पुलिस उप महानिरीक्षक सुरक्षा वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक Darbhanga, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के जीएम और डीजीएम, वायुसेना विंग कमांडर, जिला भूमि अधिग्रहण अधिकारी सह विशेष कर्तव्य अधिकारी अजय कुमार, बीएमपी तेरह के पुलिस उपाधीक्षक और अन्य संबंधित अधिकारी शामिल थे बैठक में। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का रिपोर्ट और इसी के साथ हम लेंगे आपसे विदा। साथ ही Darbhanga की लोकल खबरें एवं Darbhanga Airport से जुड़ी हुई तमाम खबरों के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहे। आप अपना प्यार हमारे चैनल पर यूं ही दिखाते रहे। लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।